हेलो एवरीवन, एक नई जानकारी में Edumedia 11779 YouTube channel पर आपका हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जो लाइफ स्किल कैंप आजकल हरियाणा के काफ़ी स्कूलों में चले हुए हैं, तो क्या आप उसके बजट के बारे में जानते हैं कि कितना बजट आया हुआ है और किस प्रकार से वो किस किस मद पर किस तरह से खर्च करना है, तो उसी के बारे में हम इसमें जानेंगे कि आप देखेंगे उसमें कि कितना खर्चा आपको करना है, किस हिसाब से करना है, किस किस मद पर करना है, रिसोर्स पर्सन जो बुलाए जाएंगे उनका खर्चा कितना है, तो ये सारी जानकारी इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो चलिए मैं ओपन करता हूँ ये लेटर। आप देख पा रहे हैं life skill programme financialapproval एक एक दो हज़ार चौबीस, यानी हरियाणा स्कूल शिक्षा परियोजना परिषद पंचकुला के माध्यम से ये लाइफ स्किल कैंप चलाए जा रहे हैं, जिसका लेटर एक जनवरी 2024 को जारी हुआ था। किससे जारी हुआ था? All the district project coordinator Samagra Shiksha Haryana. Subject क्या है? Regarding financialapproval for life skill camps for adolescents girl girls at elementary and secondarylevel schools in the state for the year 2023-24. In continuation of this letter number dated 1 January 2024 and on the subject cited above, I have been directed to convey the approval of the state project director to en- incur expenditure on life skill camps for adolescents girls for elementary and secondarylevel for the year 2023-24. The details are given as below. First point है approx budget provision for elementary and secondarylevel. इसका ए पॉइंट है, तो elementorylevel पर जो क्लासेस सिक्स टू एट जो स्कूल सेलेक्ट किए गए हैं, टोटल कैंप उसमें चलेंगे आठ सौ चौवालीस। Budget provision per camp R S पाँच हज़ार। तो इस तरह से सभी मिला के तो ये बन जाता है आठ करोड़ चौवालीस लाख पाँच हज़ार रुपये। तो इसी तरह से total budget expenditure for eight forty four camps R S forty two point two lakhs इतना बनता है।
अच्छा वो करोड़ में नहीं था ऊपर, वो एट फोर फोर पॉइंट जो फाइव जीरो जीरो करोड़ नहीं था, वो पाँच हज़ार के हिसाब से आठ सौ चौवालीस कैंपों का पैसा था और वो बनता है इसमें टोटल बयालीस पॉइंट दो लाख। क्लियर हो गए। टेंटेटिव बजट जो bifurcation for one camp under Samagra Shiksha is as under, यानी किसी स्कूल में छः से आठ का जो लाइफ स्किल कैंप चला हुआ उसका खर्चे का ब्यौरा किस प्रकार से होगा। तो सबसे पहले आप देख रहे हो आइटम है, यूनिट कॉस्ट है, डेज है, टोटल टेंटेटिव कॉस्ट है। तो सबसे पहले इसमें आएगा सर्टिफिकेट प्रिंट होंगे जो 300 जीएसएम में के, वो उसके लिए दस रुपया अलॉटमेंट है, लमसम है, और सौ रुपया इसकी टेंटेटिव कॉस्ट है। इसी तरह से सेकंड है honorarium for the visiting experts, जैसे एनएचएम स्टाफ है, एग्रीकल्चर साइंटिस्ट है एक्सेट्रा। इसमें आपको तीन आरपी फॉर चार दिन के लिए लेने हैं तथा दो आरपी लास्ट डे, यानी टोटल अगर पाँच दिन का ये कैंप है तो चार आरपी काम करेंगे तीन दिन के लिए, तीन आरपी काम करेंगे चार दिन के लिए और दो आरपी इसमें लास्ट दिन में रहेंगे। At the rate of two hundred per day per person, यानी कि अगर आप इसमें देखें तो तीन आरपी जो थे उनको छः सौ रुपये हो गया आ जाता है, और दो जो लास्ट के आरपी रहेंगे उनको दो सौ दो सौ रुपये के हिसाब से होनरेरियम देना है। No honorarium will be paid to person belong to education department in any capacity और इवन वर्किंग अंडर समग्र शिक्षा हरियाणा। ये क्लियर है कि जो सरकारी विभाग के, हरियाणा शिक्षा विभाग के कर्मचारी होंगे या कोई अधिकारी हो सकता है, और या समग्र शिक्षा के अंदर कोई काम कर रहा है हरियाणा के अंदर, उनको ये होनरेरियम जो है नहीं पे किया जाएगा। तो 200 इसकी कॉस्ट रखी गई है, चौदह यहाँ पे बन जाते हैं आर पी, चार तीन बारह और दो वो इस तरह से चौदह बन जाते हैं। तो उनका जो होनरेरियम है चौदह दिन का वो अट्ठाईस सौ रुपये यहाँ पे बांट दिया गया है। तीसरा इसके अंदर स्टेशनरी फॉर फिफ्टी स्टूडेंट, यानी पचास स्टूडेंट्स के लिए कैंप लग रहे हैं, तो दस रुपये के हिसाब से उनको चार्ट दिया जाएगा, पेपर दिया जाएंगे, कोई रिपोर्टिंग करनी है उनको या फॉर कोई मेकिंग इनवाइट एक्सेट्रा। तो दस रुपया पर कॉस्ट है, वन टाइम में पाँच सौ रुपये इस पर खर्च आएगा। Raw material for all classes and jam jelly pickle etcetera, जो रॉ मटेरियल खरीदा जाएगा उसके लिए पंद्रह रुपये की जो यूनिट कॉस्ट है, पचास स्टूडेंट के हिसाब से सात सौ पचास रुपये यहाँ पे खर्चा हो जाए, यानी एक बच्चे के ऊपर पंद्रह रुपये यहाँ पे खर्च करना है। इसी तरह से arrangement for exhibition, banner, photos including refreshment for parents, sarpanches approx eighty percent, यानी फिफ्टी परसेंट बच्चे थे, फिफ्टी और तीस का अलग से, तो सात सौ रुपये यूनिट कॉस्ट है। तो एक दिन का ये कैंप है तो सात सौ रुपये है इस पर खर्चा आएगा।
इसी प्रकार अगर फोटोग्राफी और स्क्रैप बुक या डॉक्यूमेंटेशन करना है तो डेढ़ सौ रुपये उसके लिए खर्चा दिया गया है, तो डेढ़ सौ रुपये इसमें अधिकतम वैल्यू। तो इसमें टोटल इस तरह से आपको बाईस जो छः पॉइंट है इस पर पाँच हज़ार रुपये खर्च करना है। इसी प्रकार अगर आपका स्कूल secondarylevel पे सिलेक्टेड हुआ है, क्लासेस नौ से बारह के जिसमें बच्चे शामिल होंगे, तो टोटल कैंप है ये सात सौ इकतीस यहाँ पे कैंप आयोजित किए जाएंगे। बजट का जो प्रावधान है पर कैंप वो भी पाँच हज़ार है, ऊपर भी पाँच हज़ार था, इसमें पाँच हज़ार है। और टोटल बजट जो एक्सपेंडिचर है सात सौ इकतीस कैंप के लिए वो है छत्तीस लाख पचपन हज़ार रुपया। Tentative budget by for for one camp under Samagra Shiksha is as under, वैसे ही है तकरीबन, कोई उसमें अंतर नहीं है। अगर आप देख भी पा रहे होंगे तो सर्टिफिकेट प्रिंटिंग का जो है वो दस रुपया कॉस्ट है, सौ रुपये का है। इसी तरह से ऑनरेरियम है जो एक्सपर्ट आएंगे, वो मैंने पिछले उसमें भी बात रखी है कि तीन आरपी रहेंगे चार दिन के लिए और दो आरपी रहेंगे लास्ट के दो दिन के लिए, और दो सौ रुपये के हिसाब से पर डे पर पर्सन उनको ऑनरेरियम दिया जाएगा। लेकिन अगर शिक्षा विभाग के का कोई अधिकारी, कर्मचारी या कोई भी उनके लिए और जो समग्र शिक्षा में काम कर रहा है हरियाणा के अंदर, उनके लिए कोई होनोरियम का प्रावधान इसमें नहीं किया गया, तो उनको होनोरियम नहीं दिए जाएंगे। इसी तरह से स्टेशनरी का जो खर्चा पचास बच्चों के लिए दस रुपये के हिसाब से, उसमें चार्ट पेपर आदि खरीदने हैं, वन टाइम है, पाँच सौ रुपये की कॉस्ट है इसके अंदर टोटल। इसी तरह से रॉ मटेरियल खरीदा जाएगा आठ क्लासेस के लिए, जाम जाली पिकल के लिए पंद्रह रुपये के हिसाब से, तो ये साढ़े सात सौ रुपये यहाँ पे खर्च करने हैं। Arrangement for exhibition, banner, photos including refreshment for parents, sarpanch, ये अस्सी परसेंट के लिए है, तो इसमें भी आपको सात सौ रुपये का खर्चा दिया गया है। इसी तरह से जो फोटोग्राफ्स है, स्क्रैप्स बुक बनानी है बच्चों ने या डॉक्यूमेंटेशन करना है तो उसके लिए एक सौ पचास रुपये की रखी गई है, तो यहाँ पे भी आपको टोटल एक सौ पचास है। तो इस तरह से पाँच हज़ार रुपये का ये खर्चा है। अब अगर हम district wise budget detail as elementary level, secondarylevel देखें तो ये अलग अलग से है। आपको देखा पहले आई लिया इसका जिक्र कि डिस्ट्रिक्ट है, elementorylevel है, अगर क्लास छः से आठ के लिए है तो उसके लिए कितना बजट अलॉट हुआ है और कितने स्कूल उसमें अंदर आते हैं। इसी तरह से secondarylevel पे कितने स्कूल हैं और उनका कितना बजट है और टोटल है इसमें जो है ना। अगर हम अम्बाला से शुरू करते हैं तो सत्रह स्कूल जो है छः से आठ के लिए है, छत्तीस स्कूल नौ से बारह के लिए है, सत्रह स्कूलों के लिए पचासी हज़ार रुपये है और छत्तीस स्कूलों के लिए एक लाख अस्सी हज़ार, तो टोटल बनता है दो लाख पैंसठ हज़ार। इसी तरह से डिस्ट्रिक्ट वाइज इसमें सारा डिटेल आप इस स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। तो अपने अपने जो डिस्ट्रिक्ट को जो कितना पैसा अलॉटमेंट हुआ है आपको इस स्क्रीन के माध्यम से पता चल जाएगा। सभी डिस्ट्रिक्ट का यहाँ पे जिक्र करना शायद संभव नहीं हो पाएगा। स्कूलों की संख्या दी गई है सेकेंडरी और Elementary की, उसी प्रकार से उसका बजट जो है एलोकेटेड यहाँ पे दिखाया गया है। लेकिन मैं अगर कैथल डिस्ट्रिक्ट की बात करता हूँ, यहाँ पे दस नंबर पे हमारा कैथल डिस्ट्रिक्ट है, तो इसमें इकतालीस स्कूल जो सिलेक्टेड है।
वो है elementorylevel पे, और जो 43 स्कूल है वो सीनियर secondarylevel पे है, हाई और सीनियर secondarylevel. तो यहाँ पे इसी तरह से 41 स्कूलों के लिए 2,05,000 रुपये खर्चा है, और यहाँ पे 43 स्कूलों के लिए जो बजट एलोकेटेड किया गया है वो 2,15,000 रुपये, तो टोटल हो जाता है यहाँ पे 4,20,000 रुपये। इसी तरह से अलग अलग है, आप सभी देख पा रहे हैं। वैसे तो ये पूरी जो वीडियो है वो पूरे हरियाणा के लिए है, ये केवल कैथल डिस्ट्रिक्ट या किसी एक डिस्ट्रिक्ट के लिए नहीं है। तो आपको ये मोटे से तौर पे सभी को जानकारी के लिए तो भी इतना आपको पैसा अलॉटमेंट किया गया है। अब आ जाता है लास्ट में, the expenditure will be booked under life skill camp for adolescence girl L elementorylevel and secondarylevel under sub head 189.0.7 and 190.01 respectively under Samagra Shiksha for the year 2023-24. This will be subject to the condition to all the district that expenditure is incurred strictly for the objective for which it is approved, sanctioned and while doing so all the establishment financial procedure is will be जो है फॉलो किए जाएंगे। अ, मतलब जिस मद के लिए पैसा दिए गए उसी पे ही इसको खर्च करना है, और उसी हिसाब से आप सभी इसका यूसी जो हेड है, स्कूल हेड है हमारे, और जो यहाँ पे जो टीचर काम कर रहे हैं इस कैंपों में, उनके माध्यम से हेड अपना यूसी तैयार करेंगे और वो यूसी जो है ना, अ, सभी अपने बीआरसी ऑफिस को जमा करेंगे और बीआरसी ऑफिस अगली प्रक्रिया के साथ, अ, डीपीसी कार्यालय को ये सारे खर्चे का ब्यौरा जो आपके यूसी है आएंगे उसको भेज दिया जाएगा। तो ये, ये जानकारी थी आप सभी के लिए। आशा करता हूँ ये जानकारी आपको अच्छी लगेगी और ये एक जनहित में जारी है सूचना, ताकि हम सबको इसके बारे में, अ, पता चल जाए। कई बार पता ही नहीं होता मद का कि किस मद पे कितना पैसा खर्च करना है, तो फिर उसमें बाद में हमें दिक्कत आती है जब हम यूसी तैयार करते हैं। तो पहले से आपके पास ये चीज़ें हों, आप उसी हिसाब से खर्च करें और इसी हिसाब से उसका यूसी तैयार करें। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए बहुत लाभदायक रहेगी। अ, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू वेरी मच, आपका बहुत बहुत धन्यवाद देखने के लिए। तो एक धन्यवाद का जो मेरे पास एक स्लाइड है, मैं इसके माध्यम से आपको थैंक यू बोलना चाहता हूँ। तो थैंक यू वेरी मच वीडियो को देखने के लिए, समय निकालने के लिए। Thank you.